नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम Laxmikant है और आज हम इस वीडियो में देखेंगे अगर आप सेक्शन एट कंपनी रजिस्टर करना चाहते हैं या फिर Private Limited Company रजिस्टर करना चाहते हैं तो उसके लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हमारे पास होने चाहिए। तो देखिए, मिनिमम जो लोग चाहिए वो दो पर्सन चाहिए, तो दो लोगों का Aadhaar कार्ड आपके पास होना चाहिए और PAN Card उनके पास होना चाहिए। उसके साथ ही एड्रेस प्रूफ के लिए करंट मंथ का क्या चाहिए, बैंक स्टेटमेंट उनके पास होना चाहिए, ज़्यादा पुराना बैंक स्टेटमेंट नहीं लगेगा। फिर जहाँ पे ऑफिस दिखाना चाहते हैं आप, वहाँ का लेटेस्ट Electricity Bill लगेगा। साथ ही जो भी मेंबर्स हैं उनके ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और कंपनी का अगर अलग से देना चाहते हैं ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, तो वो भी आप दे सकते हैं। उसके साथ ही ये दो लोगों का क्या चाहिए, Passport Photo चाहिए हमारे पास। और जो कंपनी का आप नाम रखना चाहते हैं वो नाम आपको यहाँ पे एक दो तीन नाम आपको देने पड़ेंगे। Company Name के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं नेम रिजर्वेशन करने के लिए, तो उसके लिए जो फीस है गवर्नमेंट की वो है एक हज़ार रुपये। इसके अंदर आप दो नेम दे सकते हैं। अगर दो नेम मिला ठीक है, नहीं मिला तो फिर से आप दो नेम दे सकते हैं। इसलिए इसके अंदर टोटल आप कितने नाम दे सकते हैं, चार नाम दे सकते हैं। अगर ये भी नाम नहीं मिला तो जो आपने वन थाउजेंड रुपीज़ पे किया था वो वन थाउजेंड रुपीज़ आपका क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। तो फिर से आपको नेम अप्लाई करना पड़ेगा। तो जब भी आप नेम के लिए अप्लाई करेंगे तो प्रॉपर रिसर्च करके ही आपको क्या करना है, अप्लाई कर देना है। Registration होने के बाद अब आपको क्या मिलेगा, तो registration होने के बाद आपको Registration Certificate मिलेगा। जो कंपनी का MOA AOA रहता है वो मिल जाएगा आपको। जो दो लोग रहते हैं, डायरेक्टर रहते हैं, जो भी दो तीन जो भी हैं उनके DIN Number मिलेंगे आपको। कंपनी का PAN Card, TAN Card मिलेगा। ESI EPF में registration हो जाएगा आपका कंपनी का, उसका Certificate मिल जाएगा। अगर ये कंपनी Maharashtra में बनती है, Karnataka में बनती है, तो उसका क्या हो जाएगा, पीटी में registration हो जाएगा, Professional Tax में। इसके लिए जो फीस है, वो जो हमारी फ़ीस है वो फ़ीस है दस हज़ार रुपये। जो बनने के लिए टाइम लगेगा वो पंद्रह से बीस दिन का समय लगेगा इसमें। उसके साथ ही हमारा, हमने यहाँ पे मोबाइल नंबर दे दिया है, ये मेरा नाम है, ये मेरा ईमेल आईडी है। इस नंबर पे या ईमेल आईडी पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इसका, इसके साथ ही मैंने मेरे ऑफिस का क्या दिया है, मैंने यहाँ पे एड्रेस दे दिया है। और ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से भी आप ये इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया। धन्यवाद।